कि अधियर स्टुडेंट शगला अपना प्रैक्टिकल में है इंसर्ट अप्डेट डिलीट प्यस्पी और माई एस्पील का यूज़ करके CS 310 प्यस्पील में पार्ट टू पहले हमने डेटाबेस कनेक्टिंटी देखी डेटाबेस और प्यस्पील का प्यस्पील बनाई उसके अप्डेट और उसके बाद में उस इंफॉर्मिशन को जो डेटाबेस में उसको पेज में ही कैसे अब उसको एग्जुक्ट करवा को दिस्प्ले करवाएंगे तो पहला हम उसमें अप्डेट के लिए वह है कि आपका सेम इंसर्ट की जगह अपडेट कमांड चलाना है प्य आपको इंक्लूड करानी है फाई और इसको डबल गोटेशन या सिंगल गोटेशन में डबल में ले लिए उसको जो प्रोग्राम में पिछे आप रोको वीडियो बनाया चैंज कर भीजिए कोई फरक्नी करता इसका गलतियां नहीं चलता है तो वह उता तो आजाता है प्रो इसके बाद में हमने कोई है ऐसको यान ले वेरियम लिया उसमें हमने अग्जीट रा दिया कि अपडेट है कोई कमान अपडेट और कौन सी CS 3YR ये टेबल है और सैट अमने कर दिया मार्क्स म, A, R, K, S is equal to 91 ये दिए अभी 91 मार्क्स डालने हैं किसमें डालने हैं वेर और एंडोर्मेंट ले ले लेते हैं E, N, R, O, W, L या है जो ये उसमें फिल्ट का देगे लिए उसमें कोई नहीं है ये नारो डबल है इस इकल टू और माल लिए आपने दस नंबर है डेटा उसमें ले लिए इसको आप ये क्यूरी पूरी हो गई और इसको बंद कीजिए और ये क्यूरी ठीक है यहाँ पी पिसली क्यूरी में भी ध्यान रखना है कि ये क्यूरी आपकी बंद हो गई और इसको सेमिकलम में बंद कीजिए ठीक है तो इस टाइब से कोई आपके मिस्टेक रह जाती है तो आप रंजीपूट करेंगे तो वो और फिर मेरे से आप कंसल के कर सकते हैं यह आपकी क्यूरी आपने लिग दी फिर क्यूरी को चलाना है अगर यह इसको आपने डॉलर भी दे लिया तो इसको चेक करना है कि इफ डॉलर भी अगर चली एक यूरी यानि अपडेट हुआ है तो प्रिंट करेगा अपडेट कि और अगर नहीं हुआ है तो कि को कि को कि नो अगर आप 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 जो भी प्रिंट कराना चाहिए यह बन कर दिया और यह आपने इसको शेव करेंगे जब कि दोट पीएच्पी और आपने इसको इंक्लूट कर दिया और इंक्लूट के बाद में वहीं कमांड चलाएंगे डॉलर एस्क्यूएल की सीक्वल टू और डिलीट अपने डिलीट करने का चलाना तो डिलीट का आपके आजाएगा वही है कि डबल कोटेशन में दी छोटे लिखो चाएग डिलीट फ्रों और सी एस थ्री वाई आर वेर कंडिशन देने पड़ेगी वेर और इन्रॉल इन आर ओ डबल ल यार जोगी आप लेते हो इस इकल टू मालीजे साथ साथ एंडॉल्मेंट पे यह इसको सेमिकॉर्ण बंद गिया डबल कोटेशन और यह चलेगी और इसको एक्जिकूट करने के लिए माई सब्सक्राइब यहां देखें हमने प्रोग्राम्स में जो भी हमने यूज किया है तो आप स्क्राइब करेंगे , sql i sql i करेंगे आप प्रोग्राइब दाने थाथ माल माई iisql i का use आप लेंगे तो यह आप ने कर दिया और इसके बात में यह कनेक्तु होगी इसको आपने मालीजेए डोलर सी में कनेक्त अप डोलर सी अब इसको देखना है क्यों रही चली है क्या तो इफ और डोलर कि डेटा डिलीटेट और अगर एल्स नहीं हुआ है तो चेक लेंगे हम क्या प्रोब्लम है टिको डेटा नौट डिलीटेट यह बंद हो गया और इसको आपने इसको जब आप चलाएंगे तो डेटा को जहां एक नमबर है तो बार-बार हमें वेल्यू देनी पड़ेगी तो आगे की प्रोग्रामी होगी तो हम इसको दूसरे कंसर्प्ता यूज लेंगे वेल्यू को पास करवा सके तो यहा इस टेबल के अंदर यहां पर चार कोलम हो और चार कोलम में यहां पर हो नेम यहां पर हो आपके मार्क्स या इधर से इसरी इधर आर इन आर ओं इंडर मैं नमबर ले सकते मार्क्स यहां पर चलो इसको उटाओ यहां ले सकता है यहां देखिए कि यहां पर E N R O enrollment number यह table में आ जाए और यहाँ पर आ जाए name ठीक है और यहाँ पर आ जाए marks ठीक है और यहाँ पर आगे आपका result यह table हमें मालूब बनानी है और data इस table में आके आपका display हो इस table को बनाने के लिए हमने दिखा था 1, 2, 3, 4 तो हम table जब बनाते हैं या इसको आप display जब करते हैं तो table का use किया जाता है तो table का use करने के लिए हमें असे भी गस्ते हैं लेकि टेबल का use करने से असानी होती है तो table का use करने के लिए हमें HTML में second year में देखा था हमने 309 में कि table का use करने के लिए कि हम टेबल बनाते हैं तो HTML फाइल का यहां पर यूज किया जाएगा तो आपको में बतारता हूं कि HTML एड हैड ऑपन हैड हम इसमें अगे HTML की बात नहीं करेंगे कि वह पढ़ चुके हैं और उसके बाद में हम लेते हैं बी ओडी वाई बोडी के अंदर सब कुछ यह डिस्प्ले करता है और इसका नाम है डिस्प जी पी सीडिस डॉट पी एच्प नाम उसका पीश्पी से क्नेट कर लिया और उसके बाद हम कि एक ऐसा हम क्या करेंगे कि हम चाहते हैं कि एक वेरियेबल आ जाए हमारे पास जिसमें जो रिकोर्ट सब हैं वो सबके सब इस वेरियेबल में है तो उस वेरियेबल का हमने वही नाम लिए लिए एसकोल ले लिजिए आप एसकोल इस इकल टू आप यूरी चलाएए एस इले सीटी सेलेक्ट से लिए फ्रॉम कि सी एस थ्री वाई आर इस टेबल से आपने यह ले लिए और इसका आपने समीकॉल लगा दिया और यहां पर सिंट ठीक है अब आप एक और लेजिए आर वी कोर्ड आर इसी डिकोर्ड नाम में आर इसी ले लिए ठीक है रिकोर्ड ले लिया तो इसमें वेल्यू क्या जाएगी हम उसकूरी को चलाएंगे तो माई अब देखेंगे कि हम इसके अंदर यह देखेंगे अब देखेंगे कि आपको इफ कि डोलर कि आर इसी वन आर ओ नम्रों एन एन यू एम और अनुस्कोर और रो रो रोज इस ग्रेट देंग यहां यही अगर यह आर इसी वन रिकोर्ड के अंदर नम्बर ओफ रोज जो स्लेक्ट कि अग्र यह आई है यहां पर इस फाइल में कुछ है मालक उसी निया तो इसकी वेली जीरो होगी अगर जीरो से ज्यादा है तो हमारा यह प्रोग्राम चलेगा इस प्रोग्राम में हमने देखा था कि टेबल बनाते हम तो वह यहां पर इसी एच ओ और टी एब्याइट आपका यह से अब हम चाहते हैं कि उसकी टेबल की जो टेबल की है दिन जो यह वाली है यह यह देटा तो उस रिकोर्ड से लूप लगा जिए हम एक एक उठाटे वे डिस्प्ले कर देंगे लेकिन यह फिक्स है इसको हम क्या करेंगे यहां पर पहले पहली बना देंगे कि इसी है चो और यहां पर टेबल रो और टेबल डेटा यह घाना और यहां क्या होना चाहिए प्रिंट आपका एंडोल्मेंट ई-n-r-o एंडोल्मेंट नंबर और टेबल डेटा बंद और दूसा आ गया टेबल डेटा शुरू टेबल डेटा दूसरे में गया नेम एन एन ए table data बंद इसके बाद में table data start नेम के बाद में आएगा उसका m a r k s और table data बंद फिर आज आएगा table data start and r e s u l t विजल दे लिया और table data बंद और ये पूरी पूरी table row table row बंद हो गई और हम इसको यहां पर यह table आगी अब हम देखेंगे कि इसके अकॉर्डिंग पहली यह table और यह पहली लाइन आगी अब हम इसको आगे यहां यह fix होने के बाद इसको एक एक record उस आरी सीवन जो लिया हमने उससे एक इसको डिस्प्ले करवाएंगे डिस्प्ले करवाने के लिए हम function का यूज लेंगे वाहिल का तो डबलु एच आई एफ टी कि फैच अंडरे स्कोर के डबल एस ओ सी एसोशेट यानि वह रो एक एक उठाते एक एक उठाते चला जाएगा तो यहाद रख लिजिए और वाइल को इको अब यहां पर यह क्या चापेगा कि इस टेबल का है यह टेबल और इसमें टेबल डो एक दो तीन चाह करेगा कि टेबल रो और टेबल डेटा यह दो चलाएगी टेबल रो और टेबल डेटा और उसके बाद में यह बंद हो गया ठीक है अब हम हमारे पास में यह जो एरे बना था यह इन यह कहरे बना था इस गोज नाम का यहाँ पर दोलर रोवन डोट डोट यह यह इस्टिंग डोट यह स्टिंग आई इसकी वल्यू बाहर आएगी और उस एरे के अंदर क्या है सिंगल कोर्टेशन में यह फिल्ड है उसका और यह हो गया बंद और फिर इसका यह वाला टेबल डेटा बंद कर दिया हमने और यहां पर हमने टेबल डेटा शुरू कर दिया और डॉलर डॉलर रो वन और यहां पर आ जाएगा नेम बंद और यहां पर टेबल डेटा बंद और यहां पर टेबल डेटा शुरू और यह डोलर रो वन और यहां गया आपका सिंगल कोर्टेशन में एम ए आर मार्क्स और यहां गया आपका बंद फिर यह वाला टेबल डेटा क्लोर्ज और टेबल डेटा स्टार्ट और फिर डोलर रो वन और यहां पर आएगा पर परसेंटेज अपने लिया था यह रिजल्ट र-e-s-u-l-t रिजल्ट आ गया और यह सब्सक्राइबल्ड बेता बंग और यह कंप्लिट ओ गया टेबल रो बंग यह यह चीजम से पर लाश्ट करने के बाद में वाहिल के चाहिए एको क्योंने चाहिए टेबल क्लोनने चाहिए एको और आपका कि टीए बील जो आप करते हो एस टीए में टेबल बंद हो गई आपकी यह उसको अगर कुछ भी उसमें नहीं है तो इसके बाद में इसकी अगला एल्स आ जाएगा एल्स नो रिकॉर्ड फांड और यह आपका बंद हो गया और उसके बाद आप इसको कम्प्लीटली जब देखेंगे तो आपके सामने पीएच्प का बंद है फिर एच्छी टीएमेल बंद है और एच्टीएमेल बंद है तो इस टाइप से जब इस एक्जुकुशन करेंगे तो कनेक्ट होगा और कनेक्ट होने के बाद में आपकी यह क्यूरी चलेगी इससे रिसी में रिकॉर्ड आ जाएगा कनेक्ट और वो अगर जीरों से बड़ा यानि हर उसकी रोज की क बंद है तो इस टाइप से हम डेटाबेस में जाके माई प्रेक्ट ली करा सकते हैं तो यह आप रेक्टिस करेंगे और कोई समय से आएगी तो मुझे पूछेंगे धन्यवाद